ssc previous year question 1999 से लेकर अब तक का जो आया है उसमें चैप्टर फाइव हम लोग डिस्टेंस एंड direction, दिशा और दूरी का पहला क्वेश्चन करेंगे। एक से लेकर पाँच तक का क्वेश्चन रहेगा इस वीडियो में। तो दिशा और दूरी में सबसे पहले direction हम लोग ये जो है ईस्ट हो जाता है पूर्व, तो पूर्व के अपोजिट आपका हो जाएगा पश्चिम, और अगर पूर्व की तरफ मुंह करके खड़े हों तो बाएं तरफ आपका उत्तर हो जाता है और ये दक्षिण हो जाता है। तो इस तरीके से पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, और उत्तर और पूर्व के जो बीचों बीच वाली लाइन होता है यानी 45 डिग्री पे, ये direction आपका बोला जाता है उत्तर पूर्व, और उत्तर और पश्चिम के बीचों बीच वाली जो लाइन, ये direction बोला जाता है उत्तर पश्चिम। ऐसे दक्षिण और पूर्व के बीचों बीच वाली लाइन दक्षिण पूर्व, और दक्षिण और पश्चिम के बीचों बीच वाली लाइन दक्षिण पश्चिम दिशा बोली जाती है। तो पहला क्वेश्चन हम लोग पढ़ते हैं, कह रहा है एक व्यक्ति ए एक पॉइंट से चलना शुरू करता है, उत्तर दिशा में दो किलोमीटर चलता है, दाएं घूम जाता है और दो किलोमीटर चलता है, फिर दाएं घूम जाता है और चलता है। यह बताइए कि अब वह कौन सी दिशा में जा रहा है। तो एकदम सिंपल इसी ग्राफ में बना के दिखाते हैं। देखिए हमारा क्या क्वेश्चन है कि एक व्यक्ति ए, मान लेते हैं यहीं से चलना शुरू किया, ठीक है, ए एक पॉइंट से चलना, उत्तर दिशा में दो किलोमीटर चलता है, किधर गया ये, उत्तर दिशा की ओर गया दो किलोमीटर, दाएं घूम जाता है, यानी अगर आप इधर मुंह करके जा रहे हैं और दाएं घूमेंगे तो दाएं किधर पड़ेगा आपका, इधर, तो दाएं घूम जाता है और दो किलोमीटर चलता है, यानी दाएं घूम के ये दो किलोमीटर चला, फिर दाएं घूम जाता है, यानी अगर आप इधर मुंह करके जा रहे हैं तो दाएं घूमेंगे तो आपका इधर आएगा, दाएं घूम जाता है और चलता है। अब वो, अब यह बताइए कि वह कौन सी दिशा में जा रहा है, तो इधर मुंह करके आ रहा है ये, तो कौन सी direction में जा रहा है, दक्षिण दिशा में जा रहा है। तो कौन सा direction हो गया, एकदम सिंपल सा आंसर रहता है इस सब टाइप के क्वेश्चन का, दक्षिण दिशा में। तो ऑप्शन हमारा करेक्ट हो गया ए। क्वेश्चन नंबर दो हम लोग करते हैं। देखिए क्या कह रहा है, एक व्यक्ति एक बिंदु से चलना प्रारंभ करता है, उत्तर दिशा में दो किलोमीटर चलता है, वह दाएं मुड़ता है और तीन किलोमीटर चलता है, फिर वह बाएं मुड़ता है तथा दो किलोमीटर चलता है। अब वह किस दिशा की ओर मुड़ा हुआ है। तो direction हमारा ये हो गया ईस्ट, पूरब हो गया, पूरब के जस्ट अपोजिट पश्चिम, और पूरब की तरफ मुंह करके खड़े हों तो जो बाएं तरफ उत्तर और ये दक्षिण हो गया। अब बनाना शुरू करते हैं। एक व्यक्ति एक बिंदु से चलना शुरू करता है, उत्तर दिशा में दो किलोमीटर चलता है, तो ये हम लोग मान लेते हैं इसी बिंदु से चलना शुरू किया। अब उत्तर दिशा में दो किलोमीटर चला, ये गया यहाँ उत्तर दिशा में दो किलोमीटर चलता है, वह दाएं मुड़ता है। अगर आप इधर मुंह करके जा रहे हैं, दाएं मुड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, दायां, ये direction हो जाएगा, और तीन किलोमीटर चलता है, दाएं मुड़ के ये तीन किलोमीटर चलता है। अब इधर मुंह करके जा रहा है, फिर वह बाएं मुड़ता है। अगर इधर मुंह करके आप जा रहे हैं तो बाएं मुड़ेंगे तो इधर जाएंगे, बाएं मुड़ता है तथा दो किलोमीटर चलता है। अब पूछा है अब वह किस दिशा की ओर मुड़ा हुआ है, यानी किस दिशा की तरफ वो जा रहा है। तो किस दिशा की ओर जा रहा है, वो उत्तर की तरफ जा रहा है। तो ऑप्शन हमारा डी करेक्ट हो गया।
क्वेश्चन नंबर तीन हम लोग देखते हैं। एक व्यक्ति एक पॉइंट से चलना शुरू करता है, उत्तर दिशा में दो किलोमीटर चलता है, फिर दाएं घूम जाता है और दो किलोमीटर चलता है, फिर दाएं घूम जाता है और चलता है। यह बताइए कि अब वह कौन सी दिशा में जा रहा है। तो एक पॉइंट से चलना शुरू करते हैं, एक पॉइंट आप कहीं पे भी मान लेते हैं। अब क्या कह रहा है, उत्तर दिशा में दो किलोमीटर चलता है, तो ये उत्तर दिशा में हमने दो किलोमीटर इसको भेज दिया, ये उत्तर दिशा में दो किलोमीटर चलता है, फिर दाएँ घूम जाता है। इधर मुँह करके जा रहे हैं, अगर आप दाएँ घूमेंगे तो इस तरफ आएंगे, फिर दाएं घूम जाता है और दो किलोमीटर चलता है, फिर दाएं घूम जाता है, दोबारा फिर इधर मुंह करके जा रहे हैं आप तो दाएं घूमेंगे तो दाएं इस साइड में हो जाता है और चलता है। अब ये किस दिशा की तरफ जा रहा है, ये दक्षिण दिशा की तरफ जा रहा है। वही पूछा है कि वो कौन सी दिशा में जा रहा है, दक्षिण दिशा में जा रहा है। ऑप्शन हमारा ए करेक्ट हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर हम लोग करते हैं। जानकी अपने घर से उत्तर की ओर दो किलोमीटर चली, वहाँ से वो दाईं ओर मुड़कर एक किलोमीटर चली, फिर वह दोबारा दाईं ओर मुड़ी और दो किलोमीटर चली, वो किस दिशा में जा रही है। तो सबसे पहले देखते हैं अपने घर से उत्तर की ओर दो किलोमीटर, घर कहीं पे भी मान लेते हैं, मान लेते हैं यहाँ पे उसका घर है, तो उत्तर की ओर वो दो किलोमीटर चली, तो उत्तर की तरफ वो दो किलोमीटर गई। वहाँ से वह दाईं ओर मुड़ी, इधर आप जा रहे हैं तो दाएं तरफ मुड़ेंगे तो दाएं आपका ये पड़ेगा, दाईं ओर मुड़ी एक किलोमीटर चली, फिर वह दोबारा दाईं ओर मुड़ी, तो इधर आप मुँह करके जा रहे हैं तो दाएं आपका ये हो गया, दाईं ओर मुड़ी और दो किलोमीटर चली। अब पूछा है वह किस दिशा में जा रही है, तो लास्ट में किस दिशा में जा रहा है, साउथ यानी दक्षिण दिशा में जा रही है, तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो गया। क्वेश्चन नंबर फाइव हम लोग देखते हैं। कह रहा है सुरेश एक स्थान से चलता है, दक्षिण की ओर दो मील चलता है, दाएं मुड़ जाता है और हाफ मील, सॉरी हाँ, एक सही एक बटा दो यानी डेढ़ मील चलता है, बाएं मुड़ जाता है और फिर हाफ मील चलता है, फिर पीछे मुड़ जाता है। यह बताइए वह किस दिशा में चल रहा है। तो एक एक पॉइंट चलते हैं। सुरेश एक स्थान से चलता है दक्षिण की ओर दो मील, यानी स्थान कहीं पे भी हम लोग मान लेते हैं, ये हो गया आपका। अब दक्षिण की ओर, दक्षिण हमारा नीचे की तरफ है तो दक्षिण की ओर दो मील चलता है, दक्षिण की ओर दो मील चलता है, दाएं मुड़ जाता है। इधर मुंह करके अगर आप जा रहे हैं तो दाएं मुड़ेंगे तो क्या हो जाएगा आपका, इस तरफ हो जाएगा, दाएं मुड़ गया और एक सही एक बटा दो मील चला। फिर उसके बाद दिया है बाएं मुड़ जाता है, इधर मुंह करके अगर आप जा रहे हैं तो बाएं मुड़ेंगे तो बाएं आपका क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, बाएं मुड़ जाता है और एक बटा दो मील चलता है, तो एक बटा दो मील चलता है, फिर पीछे मुड़ जाता है। अगर आप इस दिशा में जा रहे हैं, इस दिशा में अगर आप पीछे मुड़ेंगे तो आपका direction क्या हो जाएगा, इसके जस्ट अपोजिट इस direction में हो जाएगा। पूछा है कि अब वो किस दिशा में जा रहा है, तो अब वो किस दिशा में जा गया जब वो पलट के, तो ये उत्तर दिशा, ऊपर की ओर कौन सी दिशा होती है, उत्तर की ओर, तो ऑप्शन हमारा डी करेक्ट हो गया।